नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं news today कर्मचारी समाचार में आपका स्वागत है। देश के इन एक करोड़ कर्मचारियों के लिए मिली बड़ी खुशखबरी, वित्त मंत्रालय ने इस अधिनियम से छूट दी। देश के सभी कर्मचारी देखें ये गुडन्यूज। और आगे ऐसे ही कर्मचारी जगत की लेटेस्ट अपडेट खबरें पाने के लिए news today से जुड़ना ना भूलें। सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए जान लेते हैं, let's go. तो एम्प्लॉय गुडन्यूज आ रही है कि आयकर छूट में ग्रेच्युटी की सीमा बढ़ाई गई। आप देख सकते हैं नई दिल्ली से खबर आ रही है कि भारत के करीब एक करोड़ सरकारी कर्मचारियों के लिए गुडन्यूज है। वित्त मंत्रालय ने आयकर अधिनियम 1961 की धारा दस दस तीन के तहत ग्रेच्युटी के लिए आयकर छूट की सीमा को बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दिया है। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार राज्य मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार ने उम्मीद जताई है कि इससे पीएसयू के उन कर्मचारियों और अन्य कर्मचारियों को जो पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर के तहत नहीं आते थे को लाभ मिलेगा और उन्होंने साथ ही इस छूट की सीमा बढ़ाने के लिए वित्त मंत्री को धन्यवाद भी दिया है। पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर के तहत ग्रेच्युटी राशि की सीलिंग सीमा समय समय पर सभी कर्मचारियों की आर्थिक स्थिति और नियोक्ता की भुगतान करने की क्षमता एवं निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में कार्य करने वाले कर्मचारियों के वेतन वृद्धि को ध्यान में रखते हुए समय समय पर बढ़ाया जाता रहा है। ग्रेच्युटी की सीलिंग की नवीनतम वृद्धि को भारत सरकार के दिनांक 29 मार्च 2018 की अधिसूचना के अनुसार किया गया, जिसके तहत ग्रेच्युटी राशि की सीमा को 10 लाख रुपए से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दिया गया, जो 29 मार्च 2018 से ही प्रभावी होगा। तो दोस्तों, आपको ये न्यूज़ कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और अपने विचार सुझाव नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आगे आपको ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहे इसलिए आप news today जुड़ना ना भूलें। सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।